Hello everyone, how are you. आज मैं आपको आपकी हिंदी बुक संस्कार का लेसन 19 नीति के दोहे समझाऊंगी, जिसमें कबीर जी के और रहीम जी के दोह दोहे का वर्णन हुआ है। तो ठीक है, तो निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। क्वेश्चन आंसर समझने से पहले please subscribe my channel and comment me. Question first is, खजूर के पेड़ की उपमा किन लोगों के लिए दी गई है? जो खजूर का पेड़ होता है वो बहुत ही लंबा होता है, तो उन उसकी उपमा किन लोगों के लिए दी गई है कि इस जो लेसन है उसमें खजूर के पेड़ का वर्णन क्यों हुआ है? तो our answer is, जो लोग बड़प्पन का प्रदर्शन मात्र करते हैं तथा वह किसी के ला किसी को लाभ नहीं पहुंचा सकते, खजूर के पेड़ की उपमा ऐसे लोगों से की गई है। जो खजूर का पेड़ होता है वो लंबा होता है परंतु लाभ किसी को नहीं पहुंचाता। ऐसे ही जो बड़प्पन जो लोग बड़प्पन का प्रदर्शन करते हैं और वो लाभ किसी को नहीं पहुंचाते, और इसलिए खजूर की पेड़ की उपमा ऐसे लोगों से की गई है। Our second question is, हमें किस प्रकार की वाणी बोलनी चाहिए? हमें ऐसी वाणी बोलनी चाहिए जो दूसरों को सुनने में अच्छी अच्छी लगे, जो दूसरों को सुनकर उनके मन को मोह ले। हमें ऐसी वाणी बोलनी चाहिए। Our third question is, आज का काम कल पर क्यों नहीं छोड़ना चाहिए? जो हमारा आज का काम है हमें अगले दिन पर क्यों नहीं छोड़ना चाहिए? Our answer is, क्योंकि समय का कोई भरोसा नहीं होता, पता नहीं कब प्रलय हो, हो जाए, इसलिए किसी भी काम को कल पर मत टालो। Our fourth question is, उत्तम प्रकृति के लोगों पर कुसंग का क्या प्रभाव पड़ता है? जो अच्छे लोग होते हैं उत्तम प्रकृति के लोगों पर कुसंग का कोई प्रभाव नहीं पड़ता, उन पर बुरे लोगों का कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता। और फिफ्थ क्वेश्चन is, रहीम ने सज्जन लोगों के प्रति किस व्यवहार को अपनाने के लिए कहा है? रहीम ने सज्जन लोगों के लोगों के प्रति अच्छा व्यवहार अपनाने को कहा है। और सिक्स क्वेश्चन is, सज्जनों की संपत्ति किस के लिए होती है? जो सज्जन पर्सन होते हैं उनकी संपत्ति किस के लिए होती है? सज्जनों की संपत्ति दूसरों को दूसरों के कार्यों के लिए होती है। Okay, have a nice day.